नमस्कार दोस्तों, मैं दुर्गेश पांडे आपका hastrekha guru चैनल में स्वागत करता हूं और आप लोगों को बहुत सारे ढेर शुभकामनाएं। आप लोगों के जीवन में खुशियां आएं, आप लोगों का दिल खुशियों से भर जाए। आज हम बात करेंगे jeevan rekha के बारे में और अभी ये हाल में ही हमारे पास फ़ोटो एक महिला के हथेली की आई है और यहाँ पर हम आप लोगों को दिखाएंगे स्पष्ट तौर पर कि ये महिला की jeevan rekha है। कोई भी महिला हो, कहीं की भी हो, उनकी jeevan rekha आई है। और यहाँ पर हम तुरंत चर्चा का विषय आप लोगों के लिए बना रहे हैं ताकि आप लोग समझ सको। बहुत इम्पोर्टेंट है जानकारी, और वो जानकारी ये है कि यहाँ पर आप देखेंगे कि जीवन की रेखा जो है, इस महिला की jeevan rekha इतने भागों में जो अभी मैंने नीले रंग से दिखाया है, थोड़ी सी अलग है। इसकी इधर वाली jeevan rekha बिल्कुल अलग है, इसके इधर वाली पीछे वाली jeevan rekha अलग है। अलग क्या है अब हम आपको दिखाएंगे थोड़ा जूम करके पिक्चर को। ये देखिए ज़रा, यहाँ पर आपको बहुत ध्यान देना ज़रूरी है। आप देख पाएंगे कि जो ये jeevan rekha इतने दूर में है, जो तकरीबन सैंतीस अड़तीस मान के चलिए चालीस वर्षों तक के समय तक अपना ज़्यादा असर रखेगा। वैसे ये ज़्यादा से ज़्यादा मान के चलिए पैंतीस वर्ष है, लेकिन तब भी मैं चालीस कह रहा हूँ। मान के चलिए चालीस वर्षों तक यह ज़्यादा असर रखेगा। इस महिला का स्वास्थ्य जिनकी हथेली है अच्छी नहीं रहेगी। अब ये नहीं कि लगातार चालीस वर्षों तक अच्छी नहीं रहेगी, बीच बीच में सही भी होता रहेगा, लेकिन कब बिल्कुल अच्छी नहीं रहेगी और क्या दिक्कत आएगी ऐसे jeevan rekha होने से। सबसे पहली बात, इस jeevan rekha का नाम मैं बता दूं। इस jeevan rekha में छोटे-छोटे ओवरलैप या द्वीप टाइप बन रहे हैं और ये जीवन के इस पड़ाव से ज़्यादा दिखाई दे रहा है, जो जीवन का लगभग उन्नीसवां या बीसवां वर्ष है, बीस से इक्कीस वर्ष मान सकते हैं। ये बीस से इक्कीस वर्ष का पड़ाव है और ये पैंतीस वैंतीस वर्ष तक का पड़ाव है, लेकिन मैं उसे चालीस तक कह रहा हूँ कि मैक्सिमम चालीस वर्ष तक का समय है। यानी कि महिला का जीवन बीस इक्कीस वर्ष से थोड़ा सा दुर्बल हो जाएगा। दुर्बल का तात्पर्य है कि जीवनी शक्ति कमजोर होगी, मतलब जैसे होता ना कि हम थोड़ा वीकनेस, कमजोरी टाइप हमें महसूस हो, जैसे ब्लड की कमी या पेट संबंधी दिक्कतों के कारण हमारा थोड़ा पाचन सही से ना हो, हम खाना कम खाएं, हमारे शरीर में ताकत कम हो, क्षीण हो जाए, और भी किसी प्रकार के स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हमारे शरीर में उत्पन्न हो जाए जिनसे हमारी जीवनी शक्ति कमजोर हो जाए या शारीरिक क्षमता जो है थोड़ा कम हो जाए, क्षीण हो जाए शक्ति, ऐसा संकेत मिल रहा है। अगर इस तरह की jeevan rekha किसी भी महिला या पुरुष के हथेली में बाएं हाथ या दाएं हाथ दोनों में से किसी भी हाथ में दिखे तो यह अच्छा संकेत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा ऐसे व्यक्ति जीवन में परेशान होते हैं स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से लेकर के। चिंता का विषय नहीं बन रहा है यहाँ पर, लेकिन आपको दवाइयाँ थोड़ी डॉक्टरों से सलाह लेकर लेनी पड़ेगी और थोड़ा जीवन में संघर्ष कष्ट उठाना पड़ेगा। जीवन शक्ति कमजोर होने के कारण या शारीरिक स्वास्थ्य खराब होने के कारण आपका शारीरिक स्वास्थ्य थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा, आप कमजोरी की शिकायत में आएंगे। देखिए यहीं पर कुछ लोगों का ये भी कहना होगा, मैं थोड़ा दीप दिखा देता हूँ एक बार, फिर आगे बात करता हूँ। देखिए ये जो jeevan rekha है ये ऐसे होने चाहिए, होनी कैसे चाहिए, एक प्रॉपर लाइन, एक सीधी रेखा होनी चाहिए, बिल्कुल कटफट नहीं ज़्यादा होना चाहिए। jeevan rekha अगर सीधी लाइन बना ले, सीधा एकदम चली जाए तो बहुत सुंदर माना जाता है। ऐसे जैसे मैंने अभी दिखाया आपको, ज़्यादा उसमें कट फट दीप या चकोर ऐसा नहीं होना चाहिए, एकदम लाइन क्लियर रहे तो अच्छा जीवन होता है जातक का। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिल जाएगा, मैं थोड़ा बड़ा पिक्चर को करता हूँ। ये देखिए, ये जो लाइन है इसमें आपको जैसे गेहूं का आकार होता है, यौ या जौ जिसे बोलते हैं, या गेहूं जो जिस आकार में होता है उस आकार में आपको छोटा सा एक यहाँ पर दीप नजर आएगा, या दो जीवन रेखा के तरह नजर आएगा, या यो नजर आएगा, या दो लाइनें एक दूसरे के संपर्क में दिखेंगी। तो ये थोड़ा सा शारीरिक स्वास्थ्य कमजोर करती हैं, आदमी का शारीरिक शक्ति कमजोर होता है। ये अच्छा संकेत नहीं है, इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर की प्रॉपर सलाह लेनी चाहिए और दवाइयों दवाओं से अपना बचाव करना चाहिए। शारीरिक शक्ति बढ़ाने के लिए और भी जो खाने पीने की अच्छी चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल करना चाहिए और परेशान नहीं होना चाहिए। ऐसा होना शुभ नहीं है। ये आदमी के बाएं हाथ में हो, महिला हो या पुरुष हो, कोई भी जातक हो, चाहे उसके दाहिने हथेली में हो या फिर बाएं हथेली में हो, दोनों में होने से वही अर्थ होता है, वही कष्ट प्रदान होता है, वही परेशानी आती है। तो दाएं बाएं का यहाँ कोई सवाल नहीं है। बहुत लोग ये कंफ्यूज रहते हैं कि सर राइट हैंड में या लेफ्ट हैंड में, तो दोनों में से किसी हैंड में होगा परेशानी बढ़ेगी, थोड़ा दिक्कतें बढ़ेंगी, लेकिन चिंता का विषय भी नहीं है। उसके साथ साथ मैं यहीं पर आपको आपको कहूँगा कि दोनों हाथ में है तब भी परेशान होंगे, एक हाथ में है तब भी परेशान होंगे, दोनों हाथ में है तो थोड़ा सा ज़्यादा आप परेशान होंगे, बस इतना सा फर्क पड़ेगा। तो वीडियो कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी जीवन रेखा से संबंधित यह, और जीवन रेखा से संबंधित और भी हमारी वीडियोज चैनल पर हैं, उनको आप देखें और चैनल को subscribe ज़रूर करें और हमें या हमारी वीडियो को लाइक करें, प्रोत्साहन करें।
उसके साथ साथ हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पर फॉलो करें, hastrekha guru नाम से आईडी वहां पर सर्च कर सकते हैं आप। हमसे कंसल्टिंग करने के लिए भी आप बात कर सकते हैं और अपनी हथेली दिखा सकते हैं। और सबसे खास बात यह जाते जाते मैं बताना चाहता हूं कि इस वीडियो पर जितने भी कमेंट आएंगे, मैं सच कह रहा हूं, शत प्रतिशत मैं पांच लोगों की हथेली बिल्कुल फ्री में देखूंगा। उनकी जीवन रेखा से संबंधित सारे सवाल, उनका जीवन कैसा रहेगा, जीवन में कितना यश, समृद्धि, धन दौलत प्राप्त करेंगे और उसके साथ साथ जीवन बल या जीवनी शक्ति कैसी रहेगी, मैं ज़रूर बताऊंगा पांच लोगों का। मैं किसी भी पांच लोगों को सिलेक्ट करूंगा, उनका कोई नाम नहीं है और ना किसी से कोई ईर्ष्या भेद या किसी प्रकार का अन्य बर्ताव किया जाएगा। निष्पक्ष रूप से चुनाव हम करेंगे पांच लोगों का और उनके सवालों का जवाब देंगे। तकरीबन पंद्रह पंद्रह मिनट उन्हें ज़रूर देंगे, इसलिए वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें और अंत में हम उन लोगों को मैसेज ज़रूर करेंगे जिनको हम सिलेक्ट किए हैं। Thanks for watching hastrekha guru. बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you.